सो, दोस्तों Bigg Boss OTT 3 खत्म होने वाला है और आज घर में हुआ था प्रेस कॉन्फ्रेंस, मीडिया गई थी घर में और जैसा कि आपने देखा है विशाल और शिवानी आउट हो गए हैं। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या हुआ आज दोस्तों, नेजी भड़क गए। जी हाँ दोस्तों, नेजी दबा जो है आज भड़क गए मीडिया के ऊपर। इतना गुस्सा हो गया कि उनको कंट्रोल करना नामुमकिन हो चुका था, क्योंकि मीडिया ने नेजी से ऐसा सवाल पूछ लिया कि नेजी हो गया बहुत गुस्सा। क्यों गुस्सा हुआ मैं अब बताता हूँ। मीडिया ने नेजी को पूछा कि आप दोनों के बीच में, सना मकबूल और नेजी, आप दोनों के बीच में क्या कोई प्यार या चक्कर चल रहा है, क्या ये सच है या झूठ या दिखावा के लिए चल रहा है ये? तभी नेजी भर के, तुम ये नहीं पूछ सकते, ये नहीं हो सकता। वो तो कल पता चलेगा दोस्तों मीडिया राउंड में, जब आप देखेंगे प्रोमो आएगा फिर एपिसोड देखेंगे। लेकिन मीडिया राउंड जो है ना दोस्तों, कंटेस्टेंट्स को हिला के रख दिया है। आज जो मीडिया राउंड हुआ है, कृतिका अरमान को तो पूरा हिला के रख दिया। इतना सवाल पूछा कि तुम आप लोग दो शादी कैसे करके एक तीन एक साथ कैसे रहते हो, पायल घर में बच्चे संभाल रही है तो क्या उसको बच्चे संभालने के लिए रखा है आपने, और गोलू के साथ मजे करने के लिए, और भी बहुत कुछ दोस्तों। रणवीर शौर्य से पूछा कि 25 लाख के लिए आए थे क्या आप, ट्रॉफी नहीं चाहिए आपको, है ना, और भी आप सेल्फिश क्यों दिख रहे हैं, है ना। और सना मकबूल और कटारिया को सिंपथी दिखाई गई है इस मीडिया राउंड में। जी हाँ दोस्तों, मीडिया राउंड में रणवीर साई केतन को बोला गया कि साई केतन आप सिंपथी क्यों ले रहे हो, हम्बलनेस क्यों दिखा रहे हो कि आपको ट्रॉफी आप नहीं चाहते हैं, आप जीतना नहीं चाहते हैं, है ना, आप दूसरों का वो क्यों करते हो। तो साई केतन को भी वो मीडिया ने बहुत वो किया है और रणवीर शौर्य को बहुत वो किया है मीडिया ने कि आप इतना ग्रुपिज्म क्यों कर रहे हो, है ना। और साथ साथ ही साथ और भी नेजी भड़क गए दोस्तों, नेजी दबा गुस्सा हो गए कि मेरे और मकबूल के बीच ऐसा कुछ नहीं, हम दोस्तों हम सिर्फ दोस्त है। अब दोस्तों वो नेजी, जो नेजी का मैं एक बात बताता हूँ, अब वो अकेला बैठा रहता है, अब उसको सना मकबूल कोई लड़की दोस्त चाहिए था तो उसको सना मकबूल मिली तो वो इसलिए बात करता है। हाँ वो ऐसा दिखता है शो में कि वो प्यार प्यार दिखता है कि देखिए एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, मैं एक चीज़ आपको आज क्लियर करता हूँ, कोई भी लड़का लड़की जब बात करता है ना, घूमता है ना, तो सबको यही लगता है, हाथ पकड़ के घूमने से ही सबको ये लगता है कि इन दोनों में चक्कर चल रहा है, इन दोनों में प्यार हो गया है ना। ये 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 इंडिया का एक प्रॉब्लम है दोस्तों, है ना। वैसे सना मकबूल और नेजी के बीच ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। नेजी को दोस्तों एक काउंसलिंग की ज़रूरत थी, जो वो डिप्रेशन से बाहर आया है तो अभी उसको एक काउंसलिंग की ज़रूरत है, तो उसको एक फीमेल काउंसलिंग मिल मिल रहा है, मतलब उससे बात करने के लिए, वो सना मकबूल है। जी हाँ दोस्तों, कभी कभार क्या होता है दोस्तों, जब हम डिप्रेशन से ट्रीटमेंट से वही बोल रहा था कभी कभार जब हम डिप्रेशन से उठ के आते हैं ट्रीटमेंट से या रिहैब से तो हमें काउंसलिंग की ज़रूरत होती है जो हमसे बात कर सके। तो सना मकबूल जो है वो सेशन करती है नेजी के साथ ताकि नेजी का दिमाग जो है वो फ्रेश रहे, मूड में रहे वो। तो नहीं तो नेजी के साथ तो कोई ज़्यादा बात नहीं करता घर में ना, वो किसके साथ बात करता है, वो तो अकेला बैठा रहता है ज़्यादातर, है ना। तो किसी से ज़्यादा वो बात ही नहीं कर पाता है, वो किस बारे में बात करेगा, कौन उसका रैप सुनेगा। सना सुल्तान थी, वो उसका रैप सुनती थी, वो तो चली गई। अब ये है सना मकबूल है जो उसका रैप सुनती है तो उसको अच्छा लगता है, वरना वो तो ज़्यादातर अकेला ही रहता है। वैसे मैं भी ज़्यादा ऐसा ही हूँ, मैं भी नेजी जैसा ही हूँ दोस्तों। तो नेजी जैसा जो है, नेजी और मैं, हम दोनों की पर्सनैलिटी मिलती जुलती है, क्योंकि हम दोनों का जो हर किसी से हम घुल घुल मिल नहीं पाते हर किसी इंसान से, क्योंकि मैं समझता हूँ नेजी को ज़्यादा, क्योंकि मैं भी उधर से गुजर के आया हूँ। तो फिलहाल नेजी भड़क चुके हैं कि मीडिया के ऊपर कि ऐसे सवाल क्यों पूछ रहे हो, क्योंकि सना मकबूल का बाहर बॉयफ्रेंड है ना उसका श्रीकांत बुरेड्डी, तो सना मकबूल के सारे खर्चे उठाते हैं वो श्रीकांत जी। तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। तो नेजी भड़क गए पूरा, और Armaan Malik को तो भैया बहुत वो किया मीडिया ने आज, मतलब क्या बोलूं। और आज तो जो विशाल और शिवानी गए, मैंने तो वो कल ही बता दिया था आप लोगों को सब कुछ, पर आप लोग वीडियो देखते ही नहीं है, क्या करूं। ये जो इविक्शन के वीडियोस में डालता हूँ ना, ये डालना वो नहीं है, ये डालना जो है ना ये बहुत वो है, गुनाह है, मतलब इजाज़त नहीं देता सबको ये इविक्शन के वीडियोस पहले ही डाल देना। फिर भी मैं डालता हूँ, लेकिन आप लोग चैनल को सपोर्ट नहीं करते, तो चैनल को थोड़ा सपोर्ट करिए। ये जो मैं न्यूज़ देता रहता हूँ, ये सब न्यूज़ देना ठीक नहीं है पहले से, एपिसोड के पहले से, क्योंकि आपको एपिसोड देखना है, वो रूल है, वो मैंडेटरी है, है ना। पहले बिग बॉस का एपिसोड रूल है, हम तो रिव्यू देते हैं ठीक है, लेकिन आपको जो है ना वो एपिसोड वो देखना ज़रूरी है। हम ठीक है रिव्यू करते हैं पहले पहले, लेकिन आ, हम तो फिर भी मैं यही बोलूँगा कि एपिसोड में मेन है, है ना। हम तो ठीक है रिव्यू करते रहते हैं, वो सब ठीक है, पर ऐसे पहले बताना रूल के खिलाफ है, फिर भी मैं बताता हूँ और आप लोग चैनल को सपोर्ट नहीं करते, तो चैनल सपोर्ट करिए गाइस, है ना, तभी मैं आगे और भी वीडियोस लाऊंगा, है ना। तो चलिए दोस्तों, नेजी भर के Armaan Malik, रणवीर शोरे, इन इन चारों को, कृतिका मलिक को भी नहीं छोड़ा, पूरा रुला दिया। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस कल देखने में मजा आएगा, बाकी तो वीडियोस बनाता रहता हूँ मैं। चलिए।